नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। भाद्रपद महीने में पढ़ रहा है, जिसका बहुत ही बड़ा और विशेश महत्व होता है, और ऐसा दिन पूरे साल में सिर्फ एक ही बार आता है। इस उपाय को ना किया हो, मतलब पूरा साल निकल गया और उन्होंने किसी भी दिन इस पांच तुलसी पत्तों वाला उपाय को ना किया हो, पर दोस्तों, आपके पास एक आखरी मौका बचा हुआ है जो कि 3 सितंबर 2024 भादरपद महीने का मंगलवार अमावस्या तिथी के दिन तो इस दिन आप लोगों को इस वाले उपाय को जरूर कर लेना है। भले ही आपने पूरे साल भर अभी तक इस उपाय को ना किया हो, पर यदि आपने इस भादरपद महीने के मंगलवार अमावस्या तिथी के दिन यदि इस वाले उपाय को कर लिया, तो आपको इस उपाय को करने का वह फल मिलेगा, जिसकी आपने कभी कलपना भी नहीं करी ह इसलिए आप लोग इस वाले उपाय को एक बार जरूर कर लेना ताकि आप लोगों के हाथ से यह मौका ना जा सके और आपको इस उपाय को करने का फल मिल सके दोस्तों, यह उपाय पंडित जी ने अपनी अभी की ही शिव महापुरान की कथा में बताया है जिस उपाय को आज हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं इस वीडियो को देखने के पश्चात, इस उपाय को समझने के लिए आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी. तो चलिए दोस्तों, उपाय को शुरू करते हैं. देखिए, यह भादरपद महीने के मंगल अमावस्या तिथी के दिन, यह इतना खास हो पूर्ण होता है. देखा है कभी-कभी बड़े-बड़े पूजा पाठ, अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होते, वह भादरपद महीने के दिन, एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है. और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को कि भी जरूर मिला है. यदि आप लोग भी इस उपाय को करना चाहते हैं, तो आप इस उपाय को पहले अच्छे से लेना, सुन लेना, उसके पश्चात करना, आपको इस उपाय का फल जरूर मिलेगा. और इस उपाय को कर लेने से आपके घर में चाहे किसी भी प्रकार की तो इस दिन आप लोगों को पांच तुलसी पत्तों वाला उपाय कर लेना है, यह एक ऐसा उपाय है, जिस उपाय को किसी विशेश दिन पर किया जाए, तो भाई उस विशेश दिन का जो है, वह तो हमें मिलता ही मिलता है, पर हमने उस दिन पर इस उपाय को किया है, तो हमें उससे भी बड़ा फल मिलता है और फल बहुत जल्दी मिलता है क्योंकि आप इस उपाय को बहुत ही बड़े और विशेश दिन पर कर रहे हो तो चलिए अब उपाय के बारे में बात करते हैं लेकिन उससे पहले आप लोगों को यह जानना आवश्यक है कि आखिर यह उपाय किस समय करना है किस को करना है और कैसे करना है तो चलिए हम आगे को वीडियो में एक एक करके बता देते हैं लेकिन उससे पहले यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके कॉमेंट बॉक्स में श्री शि पालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे और ये जो वीडियो देखेगा भाई उसको पांच तुलसी पत्तों वाला उपाय जरूर करना चाहिए क्योंकि इस दिन पांच तुलसी पत्तों का भी बहुत ही बड़ा और विशेश महत्व होता है और जब बात आ ज जान लेते हैं तो देखो घर की जो बड़ी माताएं बहने होती हैं उन माताओं बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है और दोस्तों यदि आप चाहे तो अपने घर में से सभी सदस्यों को भी इस उपाय को करवा सकते हैं यदि किसी व्यक चांत लिए यह वाला उपाय करना चाहता है, तो भाई वह भी कर सकता है। उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कहने का मतलब यह है कि इस उपाय को हर एक सदस्य भी कर सकता है और पूरे घर परिवार के सदस्य के लिए घर की बड़ी माताओं बहनों में से कोई एक माता बहन भी कर सकती है। इस उपाय को हमें किस समय करना है, सुबह के समय करना है कि शाम के समय करना है। तो देखो इस वाले उपाय को आप लोग सुबह के समय भी कर सकते हो और शाम के समय प्रदोशकाल में भी कर सकते हो। अब यदि आप पूछो कि भाई सब सबसे उत्तम समय कौन सा रहेगा इस पा कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, तो अब दोस्तों, जो अगली सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात आती है, वह यह आती है कि सुबह यदि हम उपाय को करेंगे, तो हमें कितने बजे से लेकर, कितने बजे तक के बीच में करना है, और शाम के समय प्रदोशकाल में कर तो दस या बारह बजे तक भी आप उपाय कर लेना, पर बारह बजे से ज्यादा देरी ना हो, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना, उसके पश्चात में दोस्तों, यदि शाम के समय प्रदोशकाल की बात करें, प्रदोशकाल का जो समय है, होता है, वह साढ़े चार बजे से स जाड़े चेह बजे तक होता है, शाम के चेह बजे से शुरू हो जाता है, मतलब शाम के चेह बजे से लेकर साथ बजे के बीच का जो समय होता है, ये समय प्रदोशकाल का समय होता है, पर अभी जो मौसम चल रहा, इस मौसम में जो है, शाम बहुत देरी से होती है, तो आप इस उपाय को साथ या आठ बजे के बीच में भी कर सकते हो, मतलब शाम के छह बजे से रात आठ बजे के बीच में आप कभी भी इस वाले उपाय को कर सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आज की वीडियो में तुलसी के पत्ते का ऐसा उपाय आपके कराएं हैं इसे आपने यदि मंगलवार के दिन कर लिया उसी तरह से कर लिया जैसे हम आपको बताने वाले हैं तो बड़ी से बड़ी निर्धनता और गरीबी भी आपके जीवन से दूर जाएगी देखिए तुलसी के पौधे में मन लक्ष्मी का वास होता है है ना तुलसी का पौधा श्री हरी विश्नु को सबसे प्रिय है और तुलसी का पौधा आपके जीवन की निर्धनता और गरीबी को बहुत तेजी के साथ दूर कर देता है इसी के साथ आप सभी को यह बात पता भी होगी कि जो मंगलवार का दिन है कर्ज से जुड़े जितने भी आपके जी दिन उपाय करने हैं हनुमान जी से जुड़े हुए और उसमें यदि आपने तुलसी के पत्ते से जुड़ा हुआ उपाय कर लिया तो यह और भी उत्तम होता है चलिए बात कर लेते हैं कि वो कौन सा पहला उपाय है जो आपको विशेश कर मंगलवार अमावस्या तितिके दिन करना है तुलसी के पाँच पत्तों से तो देखिए उपाय आपको बताए उससे पहले आपको बता दें कि हनुमान जी को संकट मोचन बजरंग बली को तुलसी बेहद प्रिय होती है और जब भी आप तुलसी का उपाय करते हैं तो वो बहुत जल्दी आपसे प्रसन्न ह हो जाते हैं तो उपाय को करने के लिए आपको तुलसी के पाँच पत्ते ले लेने हैं ठीक है ना अब तुलसी के पाँच पत्तों के उपर आपको भगवान राम का नाम लिखना है सिंदूर जो होता है सिंदूर आप थोड़ा सा लें बजरंग बली के मंदिर में आपने द अर्पित करने हैं. आपके घर के आसपास जहां भी हनुमान जी का मंदिर हो, वहां पर आप जाएं और तुलसी के पांच पत्ते आप उन्हें अर्पित करें और एक दीपक आप ले कर जाएं. ठीक है ना दीपक? यहां पर आप चमेली के तेल का भी ले सकते हैं, सरसों के तेल का भी ले सकते हैं, कोई भी एक दीपक ले कर जाए और तुलसी के पांच पत्ते ले कर जाए जिसके उपर आपने भगवान राम का नाम लिखा है। जो दीपक आप ले कर के गए हैं, चाहे चमेली के तेल का आपने लिया है, सरसों के तेल का आपने लिया है, वो आपको हनुमान जी की मूर्ती या फिर प्रतिमा के सामने आपको लगाना है, और यहाँ पर आपको रैम का नाम लेना है, उनके नाम का आपको जब करना है, कितनी उपाय तो जब भी आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान हो जाए पैसे को लेकर करजे को लेकर तो मंगलवार के दिन आप अपने घर के आसपास मंदिर जाएं और तुलसी के पांच पत्ते हनुमान जी को सिंदूर से भगवान राम का नाम लिखकर जरूर अर्प ये पहले उपाय की बात कर ली अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की जो कि आपको भाद्रपद महीने का मंगलवार अमावस्या तिति के दिन जरूर करना चाहिए क्यों करना चाहिए क्योंकि हनुमान जी इस उपाय को करने बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते है ऐसा आप मान के चलिये कि जो आपको अपने जीवन में चाहिए और आपको कहने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपके बिना कहे आपको वो दे देंगे तो देखिए, आपको क्या करना है? यहाँ पर आपको लाल फूल लेना है अब लाल फूल में आप कोई भी फूल ले सकते हैं, गुड़हल का फूल ले सकते हैं, गुलाब का फूल ले सकते हैं, कोई भी एक लाल फूल आपको लेना है, और साथ ही साथ आपको लेना है, कोई भी एक भोग जो हनुमान जी को प्रिय है, अब भोग में इम्रिती आप ले ले सकते हैं, कभी भी आपको दूद से बनी हुई मिठाई हनुमान जी के लिए नहीं लेनी है, ये चीज आपको ध्यान रखना है, तो आप यहाँ पर इमर्ती ले लें, दो इमर्ती ले लें और एक लाल फूल ले लें, अब ये दोनों चीजें लेकर आपको पहुँचना है, हनुमान जी के मंदिर में अब आपको अर्थी का भोग उन्हें लगाना है, और जो आप लाल फूल लेकर के गए हैं, वो आपको हनुमान जी के चरणों में अर्पित करना है, देखिए, जब भी आप लाल फूल हनुमान जी को अर्पित करते हैं, साथ ही उनका पसंदीदा भोग उन्हें खिलाते हैं, उन्हें अर्पित करते हैं, तो इससे होता क्या है, मान जी आपसे बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, और आपके बिना कुछ कहे बिना, कुछ मांगे भी आपको वो आपके जीवन में दे देते हैं, जो आपके लिए बहुत उत्तम होता है, बह अभी भी वो आपको वो चीज नहीं देंगे जिससे आपको थोड़ी खुशी मिले, जिससे आपको सदैव ज्यादा खुशी मिलेगी, ना जो आपके जीवन के लिए सबसे उत्तम होगा, वही आपको वह देंगे, तो संकट मोचन बहुत जल्दी अपने भक्तों से प्रसन्न ह हो जाते हैं, जो लोग उन्हें विशेश कर लाल रंग का एक फूल अर्पित कर देते हैं, तो जरूर करें, मंगलवार के दिन इस उपाय का बहुत ही लाब होता है, जो व्यक्ती करता है, जिसने किया है, उन्हें इसके लाब पता भी है, तो चलिए जल्दी से बात कर लेते हैं, अब अपने लास्ट उपाय की ओर देखिए, जो लास्ट उपाय आपको बताने जा रहे हैं, इस उपाय को यदि आपने कर लिया, तो आपको अपने जीवन में एक चमतकार देखने को मिलेगा, जो जो चीजें आप सोचेंगे ना, कि मेरे जीवन में यह चीज अच्छ लेनी है, सिंपल है ना, उसके उपर कुछ लिखा हुआ ना हो, छोटी सी बहुत ज्यादा बड़ी नहीं, आपके पॉकेट में भी आ जाए, इतनी छोटी सी आपको डायरी लेनी है, और उसके उपर आपको लाल रंग के पैन से भगवान रामा का नाम लिखना है, ठीक है न अब ऐसा नहीं कि आपको पूरी डायरी एक ही बार में भरनी है, जब भी आपको लगे कि हाँ मेरे पास टाइम है, उस समय आप ठीक है ना, स्वच्छ हाथों से, भगवान राम का उस डायरी के उपर नाम लिखेंगे, हर दिन आपको थोड़ा थोड़ा लिखना है, यदि आप हर दिन भी नहीं लिख पाते हैं, तो मंगलवार के मंगलवार आप डायरी के अंदर भगवान रामा का नाम लिखेंगे, जब वो डायरी पूरी से भर जाएगी, जो छोटी सी डायरी आपने ली है, पूरी तरह से भर जाएगी आपको क्या करना है इस डायरी को, ठीक ह आपको एक बार बजरंग बान का जो पाठ आता है, उसे सुनना है, या फिर उसे पढ़कर आप बोल भी सकते हैं, तो देखिए बजरंग बान का पाठ आपको करना है, इस दिन एक बार और फिर आपको क्या करना है, एक आपको हनुमान जी के मंदिर में जाकर लगाना है, या आप अपने घर के मंदिर में भी लगा सकते हैं, इस उपाय को यदि आपने कर लिया, तो आपको अपने जीवन में बहुत चमतकार देखने को मिलेंगे, क्योंकि यह जो आपने डेरी में भगवान रामा का नाम लिखा है न, इससे हनुमान जी इतने प्रसन्न हो जाते हैं, इतने प्रसन्न हो जाते हैं कि उनका जो भक्त होता है, ऐसा आप मान के चलिये, कि जिस व्यक्ती ने भगवान रामा का नाम ले लिया, हनुमान जी उससे प्रसन्न होते ही होते, तो हनुमान जी इतने प्रसन्न हो जाते हैं, कि अपने उस भक्त को बिना कुछ मांगे भी सब जो भक्त कह देता है उसको वो चीज मिलती ही मिलती है, तो देखिए कुछ भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी विश, कोई भी ऐसी मनोकामना जो बहुत अधूरी है, बहुत लंबे समय से अधूरी है, तो ये डाइरी वाला उपाय आप जरूर करें, इसका बहुत ज्यादा लाब आ आपको देखने को मिलेगा और आपकी सारी विश्को संकट मोचन हनुमान पूरा कर देंगे। पीपल के पेड़ की परिक्रमा या फिर तुलसी के पेड़ की परिक्रमा जरूर करनी चाहिए क्योंकि दो दिन पढ़ने वाली अमावस्या बहुत कम आती है। के दाने वाला उपाय है। तो दोस्तों इस अमावस्या के दिन आप लोगों को इस ग्यारह चावल के दाने वाले उपाय को जरूर करना है। बहुत सारे लोग होंगे जिन लोगोंने इस उपाय को ना किया हो, मतलब पूरा साल गया, उन्होंने किसी भी दिन इस ग्यारह चावल के दाने वाले उपाय को ना किया हो। पर दोस्तों, आपके पास एक आखरी मौका बचा हुआ है, जो तीन सितंबर के दिन है, तो इस दिन आप लोगों को इस वाले उपाय को जरूर कर लेना है। भले ही आपने पूरे महीने भर इस उपाय को ना किया हो। पर यदि आपने इस भाद्रपद महीने के भौमवती अमावस्या के दिन, यदि इस वाले उपाय को कर लिया, तो आपको इस उपाय को करने का वो फल मिलेगा, जिसकी आपने कभी कलपना भी नहीं करी होगी। इसलिए आप लोग इस वाले उपाय को बार जरूर कर लेना है, ताकि आप लोगों के हाथ से यह मौका ना जा सके और आपको इस उपाय को करने का फल मिल सके, दोस्तों यह उपाय पंडित जी ने अपनी अभी की ही श्री शिव महापुरान की कथा में बताया है, जिस उपाय क आज हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं, इस वीडियो को देखने के पश्चात इस उपाय को समझने के लिए आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो चलिए दोस्तों, उपाय को शुरू करते हैं, देखिए, यह इस महीने के मंग उपाय करने से ही आपकी मनुकामना पूर्ण हो जाती है, और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है, और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है, यदि आप लोग भी इस उपाय को करना चाहते हैं, आप इस उपाय को पहले अच्छे से समझ लेना, सुन आपको उसका कारण भी नहीं पता है कि भाई ये समस्या किस कारण से चल रही है। और फल बहुत जल्दी मिलता है क्योंकि आप इस उपाय को बहुत ही बड़े और विशेश दिन पर कर रहे हो तो चलिए अब उपाय के बारे में बात करते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके कॉमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तु भयम ओम नमः शिवाय जरूर टाइप कर देना। और जो ये वीडियो देखेगा भाई उसको ग्यारह चावल के दाने वाला उपाय जरूर करना चाहिए। क्योंकि इस दिन एक चावल के दाने का भी बहुत ही बड़ा और विशेश महत्व होता है और जब बात आ जाए ग्यारह चावल के दाने की तो ये सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है और ये एक बहुत ही बड़ा उपाय है इस भोम अमावस्या का। तो अब दोस्तों इस ग्यारह चावल के दाने वाले उपाय को आखिर करना किसको है सबसे पहले हम लोग वो बात जान लेते हैं तो देखो घर की जो बड़ी माताएं बहने होती है उन माताओं बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है और द आप चाहे तो अपने घर में से सभी सदस्यों को भी इस उपाय को करवा सकते हैं.